आज एक लुक के चक्कर में मैंने अपना मेकअप का पूरा रूम तहस नहस कर दिया, सब कुछ ऊपर नीचे कर दिया। चलो मैं आपको आगे वीडियो में बताती हूँ। तो यहाँ पर ना आपने देख लिया होगा मेरा लुक जो मैंने क्रिएट किया। एंड गाइज आज आप मेरा पूरा मेकअप रूम ऊपर नीचे होने वाला है, वो देखने वाले हो, तो इसके लिए आप प्लीज़ रेडी हो जाओ। ये मैंने बहुत पहले मंगाया था, अभी तक यूज़ नहीं किया, तो मैं इसको ऑलमोस्ट पहली बार यूज़ कर रही हूँ आप सबके सामने। इसमें कितने सारे कलर्स हैं। जब भी मुझे ये पैलेट मतलब दिखाना, मुझे ऐसा लगा कि ये पैलेट मेरे पास होना चाहिए और मैंने फाइनली इसको मंगवा लिया। एंड सच में इतना काम आता है, मतलब जो भी पॉसिबल कलर मुझे चाहिए होता है हमेशा इसमें मिल जाता है। और आज मुझे कुछ you know blue चाहिए, लेकिन बेस में इसका थोड़ा हल्का सा, मतलब बहुत ही हल्का सा टैंड जो ब्राउन रहता है, मतलब कैमल कलर आप कह लो, मैंने कितने कलर्स का नाम ले लिया एक साथ। सो या somewhere between brown and camel मुझे वो कलर चाहिए था अपने क्रीज के ऊपर, तो यहाँ पर मैं लगाकर उसे अच्छे से डिफ्यूज़ कर रही हूँ। बट आप सिर्फ गिनते जाओ कि मैं आज कितनी बार अपना मेकअप निकालूंगी, क्योंकि मुझे वो परफेक्ट शेड ऑफ ब्लू नहीं मिलेगा जो मुझे चाहिए। देखो जैसे ही मैंने यहाँ पर ये ब्लू लगाई, बहुत ज़्यादा मुझे you know warm tone का लगा, मतलब मुझे थोड़ा कूल टोन का ब्लू चाहिए, तो मैंने इसमें हल्का सा वाइट भी मिलाया, बट नहीं, मतलब वो जो एक लुक होता है वो नहीं आ रहा था। तो कहने को तो इस makeup पैलेट में दुनिया भर के कलर्स है, बट जो मुझे चाहिए था वो नहीं मिल रहा था दोस्तों। एंड मैं इस लुक से बिल्कुल भी खुश नहीं थी, तो मैंने दूसरा पैलेट निकाला एंड ये है मॉर्फी का जेम्स पाला जो पैलेट है वो, एंड इसमें वो ब्लू मुझे मिल गया, but I don't know, like it's not giving me the colour that I want. तो मैं शायद ये भी मतलब निकाल देने वाली हूँ। ब्रश से नहीं पिगमेंट आ रहा था, मेरी उंगली से भी जो लगाया मैंने मुझे अच्छा नहीं लगा, तो मैंने इसको निकाल दिया। अब हम दोबारा से अपने आईज़ पे लगाने वाले हैं कंसीलर। वैसे मैं बिल्कुल भी किसी को एडवाइस नहीं करूँगी कि ऐसे आप बार बार कंसीलर लगाकर और फिर you know eye shadow लगाओ, because इससे आपकी स्किन बहुत डैमेज होती है ना, आसपास का जो एरिया होता है ना आँख के, वो तो और भी ज़्यादा डेलिकेट होता है, तो it's not you know advisable. But मैं क्या करूँ, मुझे तो वो लुक कंप्लीट करना है ना यार, मैंने आज ले लिया है टास्क तो हम करेंगे ही। अगेन जो ब्लू मुझे चाहिए था वो शो अप नहीं हो रहा था। फिर मैंने इसी पैलेट में से एक ब्लू निकाला, वो जो मुझे ठीक ठीक लगा एंड मुझे अब लग रहा है कि कहीं ना कहीं मुझे वो कलर मिल रहा है। बट अगेन मैंने वो जो एक मुझे वाइट हाईलाइटर चाहिए था ना इस लुक के साथ, वो मेरे को खोजने में पूरा टाइम चला गया। मतलब मैंने इतना खोजा पर मुझे वो वाइट हाईलाइटर नहीं मिला। मेरे पास एक वाइट हाईलाइटर है बट वो लिक्विड में है, और लिक्विड अगर मैं पाउडर के साथ यूज़ करूँगी तो पूरा you know वो पूरा ख़राब हो जाएगा। ये देखो मेरे पास परफेक्ट होलोग्राफिक है, लेकिन ये अगेन लिक्विड में है, तो इसका भी कोई सेंस नहीं है। अब मैंने इतना सारा जो इंटरनेशनल मेकअप मंगाया था ना, सोचो वो भी फेल हो गया। फिर मेरे पास ना एक बेज टोन में ये हाईलाइटर है फेंटी का, वो मैंने यूज़ किया। एंड क्योंकि यहाँ पर ब्लू एंड ब्राउन का एक अच्छा सा ट्रांजिशन था, तो कहीं ना कहीं शेड ने काम तो किया, बट मुझे मज़ा नहीं आया, मुझे वाइट ही चाहिए था। तो मैंने यहाँ पर हाईलाइटर लगाने की कोशिश की, स्मार्ट बनने की कोशिश की कि कुछ तो हो जाए, लेकिन वो हाईलाइटर लगाते ही जो पाउडर और लिक्विड मिक्स हुआ है एंड पूरा जो निकल कर आ गया है पाउडर मेरी ब्रश के ऊपर, वो आप देख ही सकते हो। एंड मुझे ये फिर से हटाना पड़े, एंड I think दूसरी या तीसरी बार हो रहा होगा जब मैं अपने आँख से आई शेडो हटा रही हूँ। लिटरली मेरी आईज ना रेड होने लगी थी, बट नहीं, हम हार नहीं मान सकते दोस्तों। फिर से मैंने उसी बुक वाले पैलेट को रीच आउट किया, इस बार जो ये ब्लू मैं लगा रही हूँ मुझे इससे काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें हैं, बट इस पर वाइट हाईलाइटर कैसे लगाएंगे पता नहीं। पहले तो ब्लू नहीं मिल रहा था, वाइट नहीं मिल रहा है, मैंने इसको जब ये अच्छे से शो नहीं हुआ ना ब्रश से तो मैंने इसको थोड़ा अपनी you know उंगलियों से लगाने की कोशिश की। अब कोई भी पिगमेंट जब उंगली से लगाओगे तो हमेशा ज़्यादा आएगा, ब्रश से ज़्यादा आएगा, आप स्पंज से भी जब आपकी कोई चीज़ अप्लाई करोगे उससे ज़्यादा हमेशा सबसे ज़्यादा हाथ से ही आता है। यहाँ पर आप देख रहे हो मैं हाईलाइटर लगा रही हूँ, मैंने फिर वो फेंटी का यूज़ किया। अब मुझे क्योंकि वाइट नहीं मिल रहा था तो मैंने सबसे लाइट शेड जो मेरे पास गोल्ड की थी वो मैंने लगानी शुरू कर दी, क्योंकि मैं ऐसे तो भाई इस लुक को नहीं छोड़ने वाली हूँ, मुझे चाहिए you know वो एक प्यारा सा ट्रांजिशन कलर्स में, तो मैंने वो किया। फाइनली मेरी आंखें डन हुई एंड अब मैं लगा रही हूँ हॉलीवुड फ्लॉलेस फिल्टर, जो आपको बताइए मेरा फेवरेट है। पर पता नहीं क्यों बेस करते करते फिर मेरा दिमाग डोला और मैंने फिर से अपने आई मेकअप को हटा दिया, क्योंकि यार मज़ा ही नहीं आ रहा था दोस्तों, बिल्कुल भी मज़ा नहीं आ रहा था। And as a beauty creator जब तक मुझे परफेक्ट मेकअप लुक नहीं मिलेगा, and I know there is no definition of perfect, but I do have some definitions of perfect, all right. तो मैंने उसके अकॉर्डिंग मुझे वो स्टैंडर्ड चाहिए थे, तो मैंने फिर से पूरा I look किया। एंड इस बार मैंने ब्लू को थोड़ा और कूल टोन रखा एंड अपनी आईज के जो नीचे वाला जो मतलब मेरे लैशेज है उनको भी मैंने उसे मैच करने की कोशिश की। And yeah now I am somewhere close and I am liking this look, it's giving like two thousand K pop and मुझे अभी थोड़ा अच्छा लग रहा है। उसके बाद हम लगा रहे हैं लाइनर, एंड लाइनर हमें रखना है थोड़ा सा बिल्कुल हल्का सा एक विंग देना है एंड के अंदर। एंड लिटरली इतने बार आंखों से आई मेकअप हटाने के बाद जब ये चीज़ हम करते हैं तो डर तो लगता ही है कि कुछ गड़बड़ ना हो जाए, बट फाइनली वो हो गया। एंड इनर कॉर्नर्स पे भी मुझे you know proper winged वाला लाइनर लेना था। एंड फाइनली भाई इतना मेरे को इतना टाइम लगा दोस्तों ये करने में, आपको क्या बताऊँ, मैंने बहुत कॉन्सेंट्रेशन से किया था, बट या हो चुका है। हाँ, बट ये ज़रूर कहूँगी मुझे इससे ज़्यादा आज टाइम लग गया आई शेडो में, जिसमें मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता। उसके बाद हमने हमारी ब्राउज की, आईज मेरी ऑलमोस्ट हो चुकी थी, मेकअप भी हो गया था, मेरी हेयर स्टाइल बड़ी ही प्यारी थी, आप देख सकते हो। यहाँ पर मैं लगा रही हूँ लिपस्टिक एंड फाइनली मेरा लुक आता है बड़ा ही प्यारा निकल कर। आपको कैसा लगा?